स्वागत है हमारे YouTube channel law education GK में। दोस्तों, मैं आज आप लोगों को इस video के माध्यम से भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ अट्ठासी, दो सौ उनहत्तर और 270 के बारे में बताऊंगा कि इसके तहत जो एफआईआर दर्ज हो रहे हैं आखिर क्यों हो रहे हैं, क्या होती है धारा 188 की नोटिस, इसी इस video में मैं डिस्कस करने वाला हूं। आप लोग अगर जानना चाहते हैं तो हमारे इस video के साथ बने रहिए और हमारी पूरी video देखिए, तो जो कि आज के समय में चल रहा है। चलिए शुरू करते हैं। और आपको पता है कि पूरे संपूर्ण भारत में 21 दिनों के लिए लॉकडाउन किया गया है और यह 14 अप्रैल को लॉकडाउन ख़त्म होगा। लेकिन इसके तहत जो एफआईआर दर्ज हो रहे हैं आखिर क्यों हो रहे हैं? क्या संक्रमण किसी के फैलाने से भी या किसी को हो गया है तो अब बच, अगर बचाव नहीं कर रहा है तो क्या उसके खिलाफ भी एफआईआर हो सकता है कि नहीं? ऐसी video लेकर मैं आया हूँ, आप हमारे इस video के साथ बने रहिए। तो चलिए दोस्तों, video को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे कि धारा 188 के तहत क्या प्रावधान है, यह किस कानून के तहत लागू किया जाता है, नियमों का उल्लंघन करने पर क्या कार्रवाई हो सकती है, किसी को सजा क्या है, इसका सर्व सवाल का जवाब मैं इस video के माध्यम से दूंगा। तो आप दोस्तों धारा 188 की जो नोटिस मिल रही है भारतीय दंड संहिता की, आप उसको पहले देखिए और इस video को देखिए, आपको समझ में आएगा। धारा एक सौ अट्ठासी कहती है कि लोक सेवक के लोक कृत्यों के निर्वहन में बाधा डालना। जो कोई किसी लोक सेवक के लोक कृत्यों के निर्वहन में स्वेच्छा बाधा डालेगा वह दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि तीन माह की होगी या जुर्माना या पाँच सौ रुपये तक या दोनों से दंडित किया जाएगा। अब हम इसको स्पष्टीकरण दे रहे हैं। यह आवश्यक नहीं है कि आप अपराधी का आशय क्षति उत्पन्न करने का हो या उसके ध्यान में यह हो कि उसकी अवज्ञा करने से क्षति होना संभव है। जैसे आवश्यक नहीं है कि अपराधी किससे कोई क्षति हुई हो या ना हुई हो, यह जरूरी नहीं कि उसको क्षति हुई, लेकिन हाँ वह आज्ञा का पालन ना किया हो किसी लोक सेवक का। लोक सेवक का मतलब हम आपको समझा, लोक सेवक का मतलब हम बता रहे हैं आईपीसी, जो आईपीसी है, आईपीसी सेक्शन, आईपीसी के अध्याय दो में सेक्शन 21 के अंतर्गत जो प्रावधान है वो लोक सेवकों के बारे में है। वहाँ से आप लोक सेवक की परिभाषा समझ सकते हैं। जिस आदेश के अगर वह किसी भी आदेश का उल्लंघन करता है और यह ज्ञान है कि यह उल्लंघन करने से किसी को क्षति उत्पन्न हो सकती है या नहीं हो सकती है, वह 188 के अंतर्गत दोषी माना जाएगा। अब बात आती है कि अपराध कब लागू होता है। जैसे लोक सेवक द्वारा विधिवत रूप से प्रख्यापित आदेश की अवज्ञा करना, जैसे कोई आदेश लोक सेवक द्वारा आदेशित किया गया है उसकी कोई उल्लंघना करे। जैसे नंबर एक, यदि ऐसी अवज्ञा विधि पूर्वक नियुक्ति व्यक्तियों की बाधा, क्षोभ, क्षति कारित करे। यदि ऐसी कोई आज्ञा का उल्लंघन कर दे रहा हो जिससे वह किसी व्यक्ति को बाधा पहुंचाए, क्षोभ हो, क्षति हो, नुकसान हो, कारित करता है तो वह एक सौ अट्ठासी के अंतर्गत दोषी होगा। इसके लिए सादा कारावास एक महीने का या दो सौ रुपये जुर्माना या दोनों हो सकता है। यह एक जमानती अपराध है, लेकिन यह संज्ञेय अपराध है, इसकी एफ आई आर दर्ज होगी और किसी भी मजिस्ट्रेट द्वारा यह विचारणीय होगा। अब हम नंबर एक सौ अट्ठासी के नंबर दो के बारे में समझते हैं। यदि ऐसी अवज्ञा मानव जीवन, स्वास्थ्य, सुरक्षा को संकट कारित करे, ऐसी ऐसी आज्ञा का जो पालन नहीं करता है जिससे किसी के स्वास्थ्य सुरक्षा को संकट कारित करता है, तो वह छः मास के कारावास और एक हज़ार का जुर्माने से दंडित होता है। यह भी जमानती अपराध है, लेकिन संज्ञेय अपराध है, इसमें एफ I R दर्ज होती है और किसी भी मजिस्ट्रेट द्वारा यह विचारणीय है, लेकिन यह अपराध समझौता करने योग्य नहीं होता है। आइए अब हम बात करते हैं धारा दो सौ उनहत्तर की। धारा भा, भारतीय दंड संहिता की धारा दो सौ उनहत्तर क्या कहती है? दो सौ उनहत्तर के अनुसार जो कोई विधि विरुद्ध रूप से या उपेक्षा से ऐसा कोई कार्य करेगा जिससे कि और वह जानता है या विश्वास करने का कारण रखता हो कि किसी के जीवन के लिए संकटपूर्ण किसी रोग का संक्रमण फैलाना संभव है, वह दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि छः माह से हो सकेगी, जुर्माना या दोनों से दंडित किया जाएगा। दो सौ उनहत्तर हम सीधे सीधे समझते हैं। दो सौ उनहत्तर यही कहता है, यदि कोई विधि विरुद्ध या उपेक्षा से यह जानता है या विश्वास रखता है कि उसके द्वारा किसी के अंदर संक्रमण हो सकता है, यानी वह संक्रमित व्यक्ति है और वो किसी को टच करता है जानबूझ के अनजाने में, तो वह इस धारा के अंतर्गत दोषी होगा और उसको छः माह की सज़ा हो सकती है, जुर्माना दोनों से दंडित किया जाएगा। इस ऑफेंस कैसे बनता है? लापरवाही से किसी भी जीवन के लिए खतरनाक किसी बीमारी के संक्रमण फैलाने की संभावना होने के लिए जाना जाता अधिनियम कर रही है। यह छः माह का है या दोनों जुर्माना हो सकता है या संज्ञेय अपराध है, इसमें एफ I R दर्ज होगी। यह जमानती अपराध है, कोई भी मजिस्ट्रेट इसका संज्ञान ले सकता है। ठीक है, आइए हम बात करते हैं धारा 270 क्या कहती है। भारतीय दंड संहिता धारा 270 के अनुसार जो कोई परिद्वेष से ऐसा कोई कार्य करेगा जिससे कि जिससे वह जानता है या विश्वास करने का कारण रखता है कि उसके जीवन जीवन के संकटपूर्ण किसी रोग का संक्रमण फैलाना संभावित है, इस अपराध में दो वर्ष की सजा या दंड या फिर दोनों से दंडित किया जाता है या संज्ञेय अपराध। जैसे 270 यही कहती है कि अगर कोई जानता है कि मुझे संक्रमण है और वह जानबूझकर या अनजाने में किसी और व्यक्ति में संक्रमण फैला देता है तो उसके खिलाफ धारा 270 के के तहत एफआईआर दर्ज होती है इसका ऑफेंस कैसे बनता है? घातक किसी भी जीवन के लिए खतरनाक किसी बीमारी के संक्रमण के प्रसार की संभावना होने के लिए किया जाता है। वही बता दिया ऊपर में, इसमें दो साल की सज़ा और जुर्माना है और यह एक संज्ञेय अपराध है, इसमें एफआईआर दर्ज होगी या जमानती अपराध है, कोई भी मजिस्ट्रेट इसमें विचारण कर सकता है। तो दोस्तों, हमारी वीडियो कैसी लगी हो प्लीज़ हमारे वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताएँ। तो अगर जो चैनल सब्सक्राइब कर नहीं किए हो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं अगली वीडियो में फिर ऐसी ही वीडियो लेकर आऊँगा। जब तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। आप अपने घर परिवार की सुरक्षा के लिए अपने घर में रहें, लॉकडाउन का पालन करें।